नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल AB TECH में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे CSIR UGC NET examination June 2021 के बारे में। दोस्तों काफ़ी दिनों से CSIR के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही थी। कुछ दिन पहले CSIR ने ट्वीट करके ये जानकारी दी थी एग्जामिनेशन के बारे में, और दोस्तों अब इन्फॉर्मेशन बुलेटिन जारी करके जून 2021 साइकिल के लिए जो ऑनलाइन फॉर्म है वो लेना शुरू कर दिए गए हैं। ठीक है, आवेदन प्रारंभ है। तो जो भी अभ्यर्थी CSIR NET का एग्ज़ाम के फॉर्म का इंतज़ार कर रहे थे उनके लिए एक अच्छी खबर है। यहाँ पर हम आपको सारी डिटेल्स बताने वाले हैं कि इसमें आवेदन करने के लिए क्या Eligibility Criteria होना चाहिए, क्या Age लिमिट होना चाहिए, और इसके अलावा एग्ज़ाम कब होगा, सिलेबस क्या होगा, Exam Pattern क्या होगा, बहुत सारे पॉइंट जो आप जानना चाहते हैं सारी चीज़ें बिल्कुल डिटेल से बताएंगे। तो वीडियो को आप लोग लाइक और शेयर कर दीजिएगा। साथ ही इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कम समय में कैसे आप अपनी जो CSIR की तैयारी है उसको अच्छा बूस्ट कर सकते हैं, कहाँ कहाँ से आपको किन किन सोर्सेज से तैयारी करनी चाहिए। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं जो इसकी इम्पोर्टेंट डेट है। सबसे पहले देखें यहाँ पर आवेदन करने की जो स्टार्टिंग डेट है वो 3 दिसंबर 2021 है और आवेदन करने की जो लास्ट डेट है वो आपकी 2 जनवरी 2022 है। और फीस पेमेंट करने की जो लास्ट डेट है वो आपकी 3 जनवरी 2021 रात 12 बजे तक है। फीस भी देख सकते हैं, जनरल और EWS candidate के लिए 1000 है, OBC non creamy layer के लिए आपकी 500 है, SC ST के लिए 250 रुपये है, थर्ड जेंडर के लिए 250 रुपये है और PWD के लिए कोई भी शुल्क यहाँ पर नहीं लगेगा, नील है। ठीक है, फीस ऑनलाइन पेमेंट के जरिए आप पे कर सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ मेजर और भी डेट हैं जिनके बारे में आपको जानना है, साथ में एग्जाम के बारे में भी यहाँ पर डिटेल्स दी गई हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर करेक्शन के बारे में दिया गया है कि अगर फॉर्म में कोई त्रुटि हो जाती है तो 5 जनवरी 2022 से 9 जनवरी 2022 तक इसमें आप संशोधन कर सकते हैं। आपका जो एग्ज़ाम होगा ये CBT बेस्ड मोड होगा, मतलब कंप्यूटर बेस्ड होगा। MCQs पूछे जाते हैं। इस परीक्षा में आपको 3 घंटे का यहाँ पर समय होता है। ठीक है, और यहाँ पर जो एग्ज़ाम डेट पहले से डिक्लेयर की गई है कि 29 जनवरी 2022 का आपको पहले फेज़ का एग्ज़ाम होगा, इसके बाद सेकंड फेज़ होगा 5 फरवरी को और थर्ड फेज़ होगा 6 फरवरी 2022 को। यानी 3 डेट जारी की गई, इन्हीं 3 तिथियों में आपका एग्ज़ाम होना है। एग्ज़ाम के लिए जो टाइम दिया गया 9 से 12 शिफ्ट 1 होगा और 3 से 6 जो होगा शिफ्ट 2 होगा। एडमिट कार्ड आपका 10 से 15 दिन पहले जारी कर दिए जाएंगे, तो उसकी सूचना आपको चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कर दी जाएगी। अब यहाँ पर स्टार्टिंग में आएंगे तो यहाँ पर पूरा दिया गया है सारा कुछ CSIR के बारे में कि CSIR क्या है, UGC NET examination क्या है, JRF क्या है, NTA क्या है। तो इसको आप पढ़ना चाहें तो डिटेल से पढ़ सकते हैं। फिलहाल हम लोग आते हैं Eligibility Criteria पर।
यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये Eligibility Criteria यहाँ पर समझाया गया है, ठीक है। इसको आप, मैं आपको समझा देता हूँ, बाकी आप लोग एक बार पढ़ जरूर लीजिएगा। इसमें सबसे पहले देखिए यहाँ पर बोला गया M S C और इक्विवेलेंट डिग्री, आपने एमएससी किया हुआ या कोई उसका समकक्ष कोई दूसरी डिग्री है, या इंटीग्रेटेड बीएसएमएस है, या फोर वर्षीय बीएस आपका है, या बीई है, या बीटेक है, या बी फार्मा है, या MBBS with at least fifty percent marks है, ठीक है। और ये 55 मार्क्स की जो कंडीशन है वो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए साथ में यहाँ पर है, ठीक है। मतलब यूआर, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए 55% मार्क्स की कंडीशन यहाँ पर है। साथ में जो SC ST third gender candidate है या पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट, इनके लिए 50% मार्क्स यहाँ पर कंपलसरी हैं आपका इन डिग्रियों में जो हमने आपको बताए। यहाँ पर बोला गया राउंड ऑफ आपको नहीं करना, जैसे किसी भी अभ्यर्थी का चौवन दशमलव नौ पाँच परसेंटेज बन रहा है तो आपको राउंड ऑफ में उसको 55 नहीं करना है। इसका मतलब है अगर आप यूआर, ईडब्ल्यूएस या ओबीसी के अंतर्गत आते हैं तो आप एलिजिबल नहीं हैं, मिनिमम 55% कंपलसरी है। और इसी तरीके से एससी एसटी के लिए भी, पीडब्ल्यूडी के लिए भी मिनिमम 50% कंपलसरी है, ठीक है, राउंड ऑफ आपको नहीं करना है। अब यहाँ पर और भी बोला गया candidates enrolled for MSc are having completed ten plus two plus three years of the above qualifying examination as on the closing date of online submission of application are also eligible to apply in the above subject under the result awaited। मतलब जो इस समय अभ्यर्थी अपीयरिंग में है, जिनका एमएससी चल रहा है या कोई डिग्री उनकी चल रही, वो भी यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। जब फॉर्म बनेंगे तो वहाँ पर आपके सामने कॉलम आएगा रिजल्ट अवेटेड, आपको वहाँ पर शो करना होगा, ठीक है। बाकी डिटेल्स के लिए आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं और भी कई सारी Eligibility Criteria यहाँ पर दी गई है। डिटेल इन्फॉर्मेशन के लिए आप इसको ज़रूर पढ़िएगा। चलिए अब आते हैं हम लोग यहाँ पर Age लिमिट के बारे में। तो जो अभ्यर्थी जेआरएफ के लिए यहाँ पर आवेदन करना चाहते हैं तो जेआरएफ के लिए जो मैक्सिमम Age लिमिट है वो 28 ईयर्स है। एज की जो काउंटिंग होगी आपकी वो 1/7/2020 से की जाएगी, यानी कट ऑफ डेट 1/7/2020 है, उस तारीख तक आपकी मैक्सिमम Age 28 वर्ष होनी चाहिए जेआरएफ के लिए। और जो रिजर्व कैटेगरी के अभ्यर्थी हैं उनके लिए 5 वर्ष का रिलैक्सेशन भी यहाँ पर अपर एज में मिलेगा, ठीक है। बाकी अगर आप लेक्चरशिप के लिए आवेदन करना चाहते हैं या असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो अपर एज की कोई भी लिमिट नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम बात करेंगे एग्जाम के पैटर्न के बारे में, तो यहाँ पर देखिए एग्जाम के पैटर्न को समझाया गया है।
यहाँ पर कुल मिलाकर के पांच सब्जेक्ट के लिए आपका एग्जाम CSIR करवाता है, वो भी साइंस स्ट्रीम के जो भी सब्जेक्ट होते हैं आप लोग जानते हैं। आर्ट सब्जेक्ट के जो होते हैं वो तो डायरेक्ट यूजीसी ही करवाता है, लेकिन साइंस के जो होते हैं वो CSIR करवाता है। तो कौन कौन से सब्जेक्ट हैं? ये सब्जेक्ट हैं आपका केमिकल साइंस, अर्थ साइंस और इसके अलावा अर्थ साइंस के अंतर्गत देखिए ये आएगा atmospheric, ocean and planetary science, ठीक है, ये आपका अर्थ साइंस के अंतर्गत ही है। तो दो ये हो गए। फिर फिजिकल साइंस, लाइफ साइंस, ठीक है, और मैथमेटिकल साइंस, ये पांच सब्जेक्ट होते हैं। तो इसमें अगर आप देखें कि कितने कितने क्वेश्चंस आएंगे उसके बारे में यहाँ पर अलग अलग सब्जेक्ट वाइज यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया। तो इसका चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और चाहे तो आप जो है अपना नोटिफिकेशन डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। तीन घंटे का एग्जाम होगा और जो जो भी पांच सब्जेक्ट के आपके एग्जाम यहाँ पर होने हैं, जिस विषय से आप अप्लाई करेंगे उसमें पेपर के बीच में कोई भी ब्रेक आपको नहीं दिया जाएगा, ठीक है। वो इस डायरेक्ट वन स्लॉट में ही तीन आप घंटे का आपको ये पेपर देना होगा। पेपर जो होगा उसमें तीन सेक्शन होंगे, ठीक है, पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी। पार्ट ए जो होगा ये एक जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट होता है, ठीक है, जो सभी सब्जेक्ट के लिए कॉमन होगा। पार्ट ए, पार्ट ए में देखें तो यहाँ पर 20 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, आपको केवल 15 अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है, और एक करेक्ट आंसर के लिए आपको जो दो नंबर मिलेंगे और नेगेटिव आंसर के रूप में आपको 0.5 पेनाल्टी के रूप में चार्ज किए जाएंगे। इसी तरीके से यहाँ पर पार्ट बी और पार्ट सी ये देख सकते हैं। तो पार्ट बी और पार्ट सी अलग अलग सब्जेक्ट वाइज वेरी करेगा ये, ठीक है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जिस सब्जेक्ट से आप CSIR में अपीयर होना चाहते हैं वो सब्जेक्ट यहाँ पर आप लोग देख लीजिएगा, उसके सापेक्ष यहाँ पर पार्ट बी और पार्ट सी देख लीजिएगा, ठीक है। कुल मिलाकर अगर बात करूँ तो टोटल आपका जो पेपर होगा 200 मार्क्स का होगा और इस 200 मार्क्स के अंतर्गत आपको जो है क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, ठीक है। और कट ऑफ एक डेढ़ जो होती है उस पर आसपास पहुँचेंगे, कट ऑफ के ऊपर जाएंगे तो क्वालिफाई होगा आपका, ठीक है। तो इसको आप डिटेल से देख लीजिएगा क्योंकि अगर सारी चीज़ें बताऊंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए और भी एक्सप्लेन किया गया chemical science, earth science, life science के बारे में, ठीक है, सभी के बारे में एक्सप्लेन किया गया, तो इसको आप लोग देख सकते हैं। मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो यहाँ पर लिखा है कि पेपर जो होगा आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आएगा, ठीक है। फॉर्म फिल करते समय आपको अपना जो मीडियम होगा वो चुनना होगा। और इस पीडीएफ नीचे की तरफ आएंगे तो अलग अलग प्रोफार्मा दिए गए सर्टिफिकेट से संबंधित, तो देख लीजिएगा जो आपकी रिजर्व कैटेगरी से संबंधित प्रोफार्मा है या जो कुछ भी प्रोफार्मा, जैसे जो अभ्यर्थी अपीयरिंग में होंगे उनके लिए प्रोफार्मा लगेगा, ठीक है, ये आपको अटेस्ट करके सबमिट करना होगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं, इसको आप अपना देख लीजिएगा। नोटिफिकेशन कैसे डाउनलोड करना है तो मैं अभी उसका भी प्रोसेस आपको बता दूंगा।
अब देखिए, आपको CSIR NET के आवेदन फॉर्म भरने के लिए, Syllabus Download करने के लिए, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के लिए आपको इस साइट पर आना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, जैसे आएंगे लेटेस्ट जॉब के सेक्शन में आपको जाना है और यहाँ पर देखिए आपको लिंक मिल जाएगा N T A C S I R U G C NET J R F June 2021 online form, इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर सारी डिटेल्स दी गई हैं, आप इसको पढ़ सकते हैं और आवेदन भी यहीं से कर सकते हैं, साथ में नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं सारा कुछ दिया गया, यहाँ से नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, Syllabus Download कर सकते हैं और ऑनलाइन आवेदन भी यहाँ से कर सकते हैं। अब हम आपको बताते हैं, एग्ज़ाम जो है आपका बहुत कम समय में हो रहा है। अगर आज से देखें तो आपके पास दो महीने का समय है। दो महीने में आपको जो तैयारी करनी है वो क्रैश कोर्स के हिसाब से तैयारी करनी है, तभी यहाँ पर आप कम समय में अच्छी तैयारी कर पाएंगे। जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर आए, सीटेट के 10 साल के प्रीवियस, सॉरी CSIR के 10 साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उठाइए, उनमें देखिए कौन से टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सिर्फ उन्हीं टॉपिक को टच करिए, ठीक है। और यहाँ पर अच्छे से उनको सॉल्व करिए, साथ में प्रैक्टिस जम कर करिए। प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। प्रैक्टिस करने के लिए यहाँ पर आप लोगों के लिए हमने देखिए CSIR NET के सभी सब्जेक्ट की पूरी ऑनलाइन टेस्ट सीरीज अवेलेबल करवाई है। यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे टेस्ट सीरीज पे, सामने क्लिक here पे, अब आपके सामने यह देखिए N T A C S I R की पूरी टेस्ट सीरीज यहाँ पर आ जाएगी। यहाँ पर देखिए लाइफ साइंस की आपको चौंसठ टेस्ट यहाँ पर दिए गए हैं आपके, ठीक है। लाइफ साइंस के चौंसठ टेस्ट दिए गए हैं। इसी तरीके से chemical science, physical science, mathematical science, earth science सभी के टेस्ट यहाँ पर दिए गए हैं। सपोज करो आप फिजिकल साइंस से संबंधित हैं, आपको फिजिकल साइंस पे क्लिक करना है और यहाँ पर अटेम्प्ट टेस्ट नाउ पे क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आपको प्रीवियस ईयर भी मिल जाएंगे, साथ में प्रैक्टिस सेट भी मिल जाएंगे, मॉक टेस्ट भी दिए गए हैं और प्रीवियस ईयर भी दिए गए हैं, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद देखिए यहाँ पर डेमो के लिए आप एक टेस्ट फ्री में एक्सेस कर सकते हैं, इसको डेमो ले लीजिए। इसके बाद यहाँ से आप जो है अपना, अगर आपको पसंद आता है तो यहाँ से आप लोग बाय कर सकते हैं, नाममात्र शुल्क में यहाँ पर आप बाय कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए आगा ये चार्जेस यहाँ पर दिए गए हैं सारा कुछ। तो कम समय में यही एक अच्छी अच्छा मतलब आपके पास चांस है तैयारी करने का और सेलेक्ट होने का, ठीक है। तो क्रैश कोर्स करिए, ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन प्रैक्टिस करिए, तभी आपका क्वालिफाई होगा। वैसे यहाँ पर क्वालिफाई करना कोई करना कोई बहुत बड़ा काम नहीं है। अगर आप 55% मार्क्स भी लेकर के आ जाते हैं तो आपका JRF क्वालिफाई हो जाता है यहाँ पर, ठीक है। तो बहुत बड़ा कोई टफ काम नहीं है, लेकिन हाँ पढ़ना पड़ेगा, अच्छे से तैयारी करनी पड़ेगी, तभी ये सारी चीज़ें संभव हो पाएंगी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।